आज मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ। कहानी का शीर्षक है बहादुर छोटी गिलहरी। एक समय की बात है, एक हरे भरे जंगल में नट्टी नाम की एक छोटी सी गिलहरी रहती थी। नट्टी छोटी और शर्मीली थी, लेकिन उसका दिल बड़ा था और वह बहुत जिज्ञासु थी। हर दिन वह जंगल के अन्य जानवरों को खेलते और खोजबीन करते हुए देखती, लेकिन नट्टी हमेशा उनके साथ शामिल होने से डरती थी। उसे बड़े बड़े पेड़ों और गहरे अंधेरे गुफाओं से डर लगता था। एक दिन जब नट्टी जंगल के किनारे पर बलूत के फल इकट्ठा कर रही थी, उसने हल्की सी मदद की पुकार सुनी। उसने अपने छोटे छोटे कान खड़े किए और आवाज की दिशा में चल पड़ी। आश्चर्यजनक रूप से उसने एक बच्चे चिड़िया को एक झाड़ी में फंसा हुआ पाया। वह बच्चा अपने घोंसले से गिर गया था और वापस ऊपर नहीं चढ़ पा रहा था। नट्टी का दिल तेजी से धड़कने लगा। वह मदद करना चाहती थी, लेकिन घोंसला तो ऊंचे पेड़ पर था। उसने इधर उधर देखा, यह उम्मीद करते हुए कि कोई और जानवर आकर उसे बचा लेगा, लेकिन वहां कोई नहीं था। नट्टी ने गहरी सांस ली और बहादुर बनने का फैसला किया। वह सावधानी से पेड़ पर चढ़ने लगी। उसके छोटे पंजे कसकर छाल को पकड़ रहे थे। यह पहले जितना ऊंचा उसने कभी नहीं चढ़ा था, लेकिन नट्टी ने नीचे नहीं देखा। वह सिर्फ उस बच्चे चिड़िया के बारे में सोच रही थी जिसे उसकी जरूरत थी। आखिरकार वह घोंसले तक पहुंच गई। एक कोमल धक्का देकर उसने बच्चे चिड़िया को उसके आरामदायक घर में वापस पहुंचा दिया। जल्द ही मां चिड़िया वापस आई और खुशी खुशी चहचहाई। नट्टी को उसकी बहादुरी के लिए धन्यवाद दिया। नट्टी को खुद पर गर्व महसूस हुआ। वह डर गई थी, लेकिन उसने सही काम करने से खुद को नहीं रोका। उस दिन से नट्टी सिर्फ वह शर्मीली छोटी गिलहरी नहीं थी, वह जंगल की सबसे बहादुर गिलहरी के रूप में जानी जाने लगी, जो हमेशा अपने दोस्तों की मदद के लिए तैयार रहती थी। और जब भी वह ऊंचे पेड़ों को देखती, वह मुस्कुराती, याद करती कि उसने एक दोस्त को बचाने के लिए चोटी तक चढ़ाई की थी। और इस तरह नट्टी खुशी खुशी रहती थी, यह जानकर कि जब कोई खुद पर विश्वास करता है तो सबसे छोटे जीव भी बड़े और बहादुर काम कर सकते हैं।